तो गैज ये हिजाब डिजाइन बनाने के लिए हमें दो मिटर फैब्रिक की जोरत पड़ेगी मैंने दो मिटर शिफॉन फैब्रिक लिया है आप कोई भी पुराना दुपट्टा या फिर अपनी पसंद का कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं जॉर्जेट रियोन या क्रेव अब बात करते हैं हिजाब की चोड़ाई की तो हमारा जो कपड़ा है यानि दुपट्टा है इसकी चोड़ाई में से हमने हिजाब की चोड़ाई निकार ली है तो क्यूंकि मेरे पास यह फैब्रिक है तो इसकी चोड़ाई जादा है अब इसमें से मैं अपने हिजाब की च चोड़ाई ली है अब दिखी ये हमारा हिजाब हो गया है इसकी जो लंबाई है वो लगबग 2 मिटर है और चोड़ाई मैंने इसकी 30 इंच ली है इस तरह से अब इसको साइड में रखेंगे इसके बाद जो हमारा बचा हुआ फाब्रिक है इसमें से सबसे पहले हम अपना नो ले लेंगे तो 15 इंच को मैं यहां से ले लूँगी इसके बाद मैं इस 15 इंच को इस तरह से डबल फोल्ड कर लूँगी और यहां से कट कर लूँगी कट करने के बाद अब मैं इसको डबल फोल्ड कर लूँगी इस तरह से इसके बाद एक बार और फोल्ड कर लूँगी तो ये हमारा फोर फोल्ड हो जाएगा तो इसको एक बार हमने लंबाई में और फोल्ड करना है अब दिखिए ये वाली साइड जहां ये फोल्डट साइड है और ये हमारी खुली साइड है जहां चार लेयर है अब फोल्ड वाली साइड से खुली तरफ को हमने इस तरह से कर्व शेम में एक मार्क करना है और इस माक पर अब कट कर लेना है तो इसको मैंने कम से किम धाइ इंच के क्रॉस पर कर्व दिया है कट करने के बाद देखिए उपर की चू हमारी दो लेयर हैं ये वाली इनको पकड़के हमने उपर की तरफ पुश करना है और नीचे से उपर का जो गैप रहेगा वो मैंने चार इंच लिया है यानि उपर का जो नोस पीस है वो चार इंच छोटा रहेगा अब यहाँ पर हम नॉचेस लगा लेंगे इसके बाद मैं इसको ओपन कर लेते हूँ अब जहाँ पर हमने नौचेस लगाये थे मैं यहाँ पर मार्क कर रहे हूं ताके हमें याद रहे हैं यहीं से हमने फोल्ड करना होगा इसके बाद देखें यहाँ पर मैंने दो स्ट्रिप्स ली हैं जो हम नोस पीज में टाय करने के लिए लगाएंगे तो इन दोनों की जो चोड़ाई है वो हमने दो इंच ले ली है दोनों की चोड़ाई हमने दो इंच ली है और लंबाई हम कम से कम इसकी 20 इंच ले लेंगे तो दोनों की लंबाई भी बराबर रहेगी अब इन दोनों स्ट्रिप्स को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और दो साइड में एक सिलाई लगा लेंगे एक तरफ से हम इसको खुला रखेंगे जहां से इसको हमने टर्न करना है सीधी तरफ इसके बाद हमने नो स्ट्रिप्स को चारो तरफ से क्वार्टर इंच डबल फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगानी है तो ये सिलाई को हम थोड़ा बारी करके लगाएंगे यानि हलका हलका फोल्ड करके चारो तरफ से इसको फोल्ड कर लेना है और सिलाई लगा देनी है इसके बाद अब हमने दिखे ये अपना हिजाब वाला पीस लेना है इसको हम चारो तरफ से फोल्ड करेंगे तो इसको भी हमने जादा मोटा फोल्ड नहीं करना बारीक करके फोल्ड करके चारो तरफ से हमने एक सिलाई लगा देनी है तो इस तरह से ह तो देखिए ये हमारी 35 इंच की लंबाई है और चोड़ाई हमने इसकी 7 इंच ली है अब इस फोरेट पटी को भी हम बीच में से फोल्ड करेंगे और यहां से जितनी भी खुली साइड है इसमें एक सिलाई लगाएंगे और थोड़ा सा पार्ट हम छोड़ देंगे यहां तक हमने फोरेट पटी को भी सिल लिया है तो यहां पर मैंने इसको तीनों तरफ से सिल दिया है और थोड़ा सा यहां ओपन रखा है यहीं से अब हमने इसको इस तरह से बाहर की तरफ टर्न कर लेना है टर्न करने के बाद हमने जो इसके कॉर्णर है चारो कॉर्णर को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेना है तो ये बड़ी आसानी के साथ सीधी तरफ टरन हो जाएगा अब बस कॉर्णर को बाहर निकाल लेंगे तो लिजे ये सैट हो गया है अब फोरहेट पट्टी को हमने अपने हिजाब के साथ जॉइन्ट करना है तो उससे पहले यहाँ पर हमने एक सिलाई लगा लेनी होगी इसके बाद देखिए हमारे ये जो हिजाब है इसको हमने सीधी तरफ उपर की तरफ रखा है यानि इसकी जो सीधी साइड है वो उपर है और जो इसकी रॉंग साइड है वो नीचे की तरफ है और ये वाला जो corner है ये मेरे right hand पर आ रहा है तो इस चीज़ को आप धिहान रखे तो जब हम इसको पहनेंगे तो ये हमारे left hand पर आएगा अब इस corner से उपर की तरफ मैं 23 inch पर mark करूँगी अगर आप जादा heavy ladies के लिए बना रहे हैं तो कम से कम 25 inch पर mark करना होगा और 6 inch पर हमने इस तरफ करना होगा तो center से हमने 6 inch इधर किया और 6 inch इधर किया जो हो गया total हमारा 12 inch तो 12 inch पर हमारा ये जो forehead party है joint होगी अब forehead party का भी center निकाल लेंगे इस तरह से इसके बाद जो हमारा ये center है ये वाला इन दोनों को आपस में एक दूसरे के सामने रखेंगे इस तरह से तो पट्टी को पहले set कर लेंगे center के सामने center रखते हुए थोड़ा सा एक दूसरे के उपर चढ़ाते हुए यहां रखेंगे और simply एक सिलाई लगा देनी है सिलाई को अच्छे से lock कर देंगे starting और end में और इसी सिलाई के साथ हमारा हिजाब ready हो जाएगा इसके बाद अब हमने अपना nose piece लेना है so nose piece को देखिए मैंने चारो तरफ से quarter inch double fold कर लिया है अभी हमने iron नहीं की है और यह हमारी strips हैं जिसको मैंने सिल लिया है अब इसका जो एक सिरा है वो मैंने खुला रखा है बंद वाली side से बाहर के तरफ किसी भी नोकेली चीज से इसको बाहर के तरफ हमने सीधा कर लेना है इस तरह से सीधा करने के बाद अब हमने इन पट्टियों को यानि जो strips है इनको अपने nose piece के साथ अटाच करना है तो यहाँ पर हमने जो cutting के time marking की थी यह वाली इसको और में डाक करके दिखा रहे हूं अब यहीं से हमने दोनों point को इस तरह से पकड़ना है इस तरह से और अब हमने जो strips ready की हैं वो हमने इसके साथ सिलना है तो strip की जो हमारी खुली side है यह वाली इसको हमने यहाँ इसके अंदर nose piece के यहाँ रखकर एक सिलाई लगा लेनी है और इसी तरह से यह वाली strip को इसके अंदर रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे सिलाई को हमने तीन से चार बार अच्छे से लॉक कर लेना है दोनों side में तो देखिए हमारा यह हिजाब भी ready हो गया है forehead party को हमने हिजाब के साथ सिल दिया है यहाँ से तो इस तरह से यह हमारा जो हिजाब है वो बिलकुल सिल चुका है एंड इसी के साथ जो हमारा nose piece था उसमें भी हमने यह strips लगा ली है दोनों side में तो बहुत ही आसानी के साथ ही हमारा ready हो गया और इसमें कोई joint भी नहीं लगाया हमने अब चलिए देख लेते हैं इसको पहनना कैसे है तो मैं dummy पर पहना कर दिखा रही हूँ तो पहनने से पहले हमने कोई भी inner हिजाब कैप पहन लेना है इस कैप की वीडियो मैं अपने चैनल पर पोस्ट कर चुकी हूँ लिंक आपको pin comment description box और end screen बर मिल जाएगा जहां से आप ये कैप की वीडियो देख सकते है इसके बाद देखिए हमने सबसे पहले अपना nose piece ले लेना है nose piece की ये जो side रहेगी ये सीधी तरफ रहेगी यानि इस तरह से ये right side बाहर की तरफ आएगी इसके बाद हमने जो strips हैं वो पीछे की तरफ ले जाते हुए tie कर लेनी है इस तरह से nose piece पहनने के बाद अब हमने अपना हिजाब लेना है तो दिखिए जो हिजाब है इसका जो हमने forehead party लगाई थी ये उपर माथे की तरफ आएगी और बड़ी वाली side जो है वो हमारी right hand पर आएगी और जो छोटी वाली side है वो left hand पर आएगी और अब हमने इसकी सीधी side उपर रखनी है wrong side अंदर की तरफ और forehead party को माथे के उपर cover करते हुए ये party के जो side से ये पीछे की तरफ लेकर जाएंगे और इसको अब हमने यहाँ पीछे की तरफ tie कर लेना है जहां हमारी चोटी वाला area होता है यहाँ पर हमने इसको बांध लेना है तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने हिजाब की यह पट्टी यहाँ लाकर बांधी है तो जस्ट चोटी के नीचे इसको बांध लेना है इस तरह से इसकी fitting बिलकुल अच्छे से आएगी आप देखिए चोटा वाला जो पीस है यह हमारे left hand पर आएगा तो इसको आप इस तरह से भी छोड़ सकते हैं या फिर इसको आप nose piece के नीचे के अंदर इस तरह से cover करते हुए यहाँ लाकर forehead piece के अंदर भी कर सकते हैं या फिर एक pin के साथ इसको tuck कर सकते हैं तो मैं पिल लगा कर बता रही हूँ अदरवाइस पिल लगाने की कोई जरूरत नहीं है जो हमारी माथा पट्टी है उसके अंदर भी आप इसको set कर सकते हैं असानी के साथ यह उसमें tuck हो जाएगा अब बड़ा वाला जो हमारा area है यह वाला इसको भी हमने nose piece के नीचे से लेना है और अब इसको यहाँ लाते हुए हमने सर के ओपर लाना है और यहाँ से हमने इसको अच्छे से set कर लेना है तो अब इसको हम यहाँ से set कर लेंगे और मैं एक pin लगा लूँगी और आप चाहें तो pin भी लगा सकते हैं या फिर इसको इसी तरह से भी रख सकते हैं आप देख सकते हैं तो मैं pin लगा कर बता रही हूँ जब हम यहाँ pin लगा लेंगे तो उपर से भी देख सकते हैं आप बिल्कुल fitted हो गया है सो गैज उम्मीद करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आईए वीडियो पसंद आईए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हिजाब कैप का जो हमारा टुटोरियल है उसका लिंक आपको यहां दिख रहा है इसको डारेक्ट क्लिक करके आप इसका वीडियो देख सकते हैं